Hi friends, welcome to Law Mate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं introduction to the Indian Constitution part two. Part one में वीडियो को बना चुकी हूँ, नोट्स भी देख चुकी हूँ Telegram Channel पर। अगर आपने हमारा Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो प्लीज जाके ज्वाइन कर लीजिए। हर वीडियो के नोट्स आपको वहीं पर मिल जाएंगे। So I request you guys कि आप लोग प्लीज मुझे ध्यान से सुनते रहिए एंड लेट्स स्टार्ट। सो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इंडियन काउंसिल्स एक्ट से, Indian Councils Act of 1861, ठीक है। It brought about the beginning of the representative institutions. इसने एक तरीके से इंडिया में रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशंस की स्टार्टिंग की, ठीक है, उनको लेकर आना इसने, इस एक्ट ने स्टार्ट किया। एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट की झलक मिलना स्टार्ट हो गई थी, हमें परछाई आना स्टार्ट हो गई थी रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट की पहली बार इंडिया में। इसी एक्ट की वजह से इंडिया के लोगों ने पहली बार लेजिस्लेशन का वर्क देखा। लेजिस्लेशन का वर्क मतलब लॉ मेकिंग। लॉ मेकिंग कैसे होती है, लॉस कैसे होते हैं, लॉस कैसे पास होते हैं, ये सारी चीजें इंडिया के लोगों ने पहली बार देखी बिकॉज ऑफ दिस एक्ट। अब इस एक्ट ने क्या-क्या लेजिस्लेटिव पावर दिए थे हम वो डिस्कस करने वाले हैं। पहला जो है कि गवर्नर जनरल का जो काउंसिल था उसको बड़ा कर दिया गया, ठीक है। और किस लिए बड़ा किया गया? लॉ मेकिंग पर्पसेस के लिए और रेगुलेशंस बनाने के लिए उसके काउंसिल को बड़ा कर दिया गया, जिसमें 6 से कम लोग नहीं होने चाहिए और 12 से ज्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है। समझो, 6 से कम नहीं और 12 से ज्यादा नहीं होने चाहिए, यानी हम 13 पर नहीं जा सकते हैं और हम 5 पर नहीं जा सकते हैं, ठीक है। 6 से कम नहीं और 12 से ज्यादा मेंबर्स नहीं होने चाहिए थे, और इसके आधे मेंबर्स नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होते थे, राइट। इन मेंबर्स का टर्म ऑफ ऑफिस 2 इयर्स रहता था। इस लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास क्या लॉज, मतलब क्या पावर्स थी, कहां कहां के लिए ये रूल्स और रेगुलेशंस बना सकता था। ये रूल्स और रेगुलेशंस बना सकता था for inside and outside the British India. इस एक्ट ने जो प्रेसिडेंसी गवर्नमेंट्स थी बॉम्बे और मद्रास की, उनके लेजिस्लेटिव पावर्स उनको वापस दे दिए, जो शायद इसके पहले वाले एक्ट में उनसे छीन लिए गए थे, वो अब इस वाले एक्ट में उन्हें वापस दे दिए गए। जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स थे उनके पास ताकत थी कि वो अपने प्रोविंस के बेनिफिट के लिए, उनके भले के, अपने प्रोविंस के भले के लिए एक्ट्स बना सकते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस बना सकते हैं। जो भी बिल लेजिस्लेटिव काउंसिल पास करता था उसके लिए उसको गवर्नमेंट का, उसको, उसके लिए गवर्नर जनरल का असेंट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, ठीक है। कोई भी बिल लेजिस्लेटिव काउंसिल ने पास किया लेकिन उस पर गवर्नर जनरल ने असेंट नहीं दिया, ठीक है, उसको पास नहीं किया, तो वो बिल एक्ट नहीं बन पाता था, राइट। तो गवर्नर जनरल के पास ताकत थी उस बिल को वीटो करने की, राइट। वो उस बिल को एक्ट नहीं बनने दे सकता था, ये ताकत थी उसके पास, राइट।
मैं आपको एक चीज़ बता दूं, आज हम जो भी डिस्कस करने वाले हैं, कुछ भी जो भी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, प्लीज़ उसको इंडियन गवर्नमेंट से आप कंपेयर करिए। जो इंडियन गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है पूरा, उससे कंपेयर करते चलिए, तभी ये आ-, आज का सेशन एक तरीके से इंटरेस्टिंग हो पाएगा और नॉलेजेबल आपके लिए हो पाएगा। वरना तो ये पूरे पूरे फैक्ट्स और हिस्ट्री है, इसमें मैं आपको पढ़ा के क्या कर लूंगी, राइट। इसको जब तक आप कंपेयर नहीं करोगे इंडिया के स्ट्रक्चर से, तब तक आप कुछ नहीं समझने वाले हो आज। इसीलिए जो भी आप पढ़ रहे हो, भले ही ब्रेक ले लेके पढ़ो, भले ही थोड़ा थोड़ा पढ़ो, बट इसको इंडियन सिनेरियो से, इंडियन गवर्नमेंट के स्ट्रक्चर से, इंडियन गवर्नमेंटल मशीनरी से कंपेयर करते चलो, राइट। आपको समझ में आएगा कि हाँ कितना ज़्यादा डिफरेंस है, कितना ज़्यादा सिमिलैरिटी है, और वही चीज़ आपको आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काम आने वाली है, राइट। गवर्नर जनरल के पास पावर थी कि वो ऑर्डिनेंसेस इशू कर सकता था। इंडिया में किसके पास ता, ताकत रहती है ऑर्डिनेंस इशू करने की? ऑर्डिनेंस कब इशू किए जाते हैं? जब ऐसी सिचुएशन आती है कि जो पार्लियामेंट है वो सेशन में नहीं है एंड एक लॉ बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी इमीडिएट सिचुएशन पर, राइट। उसी को तो हम ऑर्डिनेंस इशू करना कहते हैं ना, ठीक है। जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं रहता है, ठीक है, और एक ऐसी सिचुएशन खड़ी हो जाती है कि जिसके लिए लॉ बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तब प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंसेस प्रमलगेट करते हैं, ऑर्डिनेंसेस बनाते हैं, राइट, ऑर्डिनेंसेस इशू करते हैं। तो ये ताकत जो प्रेसिडेंट के पास है इंडिया में, वो पहले थी गवर्नर जनरल के पास ऑर्डिनेंसेस इशू करने की, राइट। और उनके पास क्या ताकत थी? गवर्नर जनरल के पास ताकत थी कि जो प्रोविंसेस हैं, प्रेसिडेंसीज हैं, टेरिटरीज हैं, उनकी बाउंड्रीज वो चेंज कर सकता है, राइट। उनकी बाउंड्रीज वो ऑल्टर कर सकता है, बढ़ा सकता है किसी की बाउंड्री, किसी की बाउंड्री कम कर सकता है। इंडिया ने भी तो यही ताकत है, यहाँ पे भी तो यही है। प्रेसिडेंट के पास ये ताकत है to alter the boundaries, right. Provincial legislature के पास ऐसी कोई भी ताकत नहीं थी कि वो कोई ऐसा लॉ बना दे जो सेंट्रल लेजिस्लेचर के एक्ट्स को you know alter करने लगे, उनके सेंट्रल लेजिस्लेचर के एक्ट्स को ही चेंज करने लगे, राइट। ऐसी कोई भी ताकत नहीं दी गई थी प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स को। डिफेक्ट्स क्या थे इस एक्ट के, वो डिस्कस कर लेते हैं। अनलिमिटेड पावर दे दी गई थी गवर्नर जनरल को, जो कि बहुत ही सही बात है। नॉन ऑफिशियल मेंबर्स के पास कोई भी राइट नहीं था गवर्नर जनरल्स की काउंसिल में बोलने का या कुछ करने का, राइट, क्योंकि वो लोग एक तरीके से बजट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं कर सकते थे, ठीक है, बजट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं उठा सकता था। नॉन ऑफिशियल मेंबर्स को ये ऑप्शन नहीं दिया गया था कि आप बजट के ऊपर कोई भी क्वेश्चन पूछिए। नॉन ऑफिशियल मेंबर्स बेसिकली थे कौन? नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे आपके नेटिव प्रिंसेस, ठीक है, जो अगल बगल के थोड़े प्रिंसेस थे, ठीक है, राजा महाराजा थे, जमींदार थे, वो सभी नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे, ठीक है। एंड ये लोग एक तरीके से ना एक्सपीरियंस्ड या एक तरीके से वेल वर्स्ड नहीं थे लेजिस्लेटिव मशीनरी से, ठीक है। इनको क्या पता कि लॉज कैसे बनते हैं, रूल्स कैसे बनते हैं। तुमने उठा के इनको पहले ही नॉन ऑफिशियल मेंबर्स बना दिया, उनको बताना तो चाहिए कि लॉज बनते कैसे हैं, क्या-क्या होता है, राइट। तो इनको कुछ पता ही नहीं था, तो ये इंटरेस्ट ही नहीं लेते थे उस काम में। ये भी बहुत बड़ा डिफेक्ट था इस एक्ट का। अब हम अगले फेज की तरफ बढ़ रहे हैं, that is period from 1861 to 1892। ये पीरियड था इंडियन नेशनल मूवमेंट का। अब वो कौन-कौन से फैक्टर्स थे जिसकी वजह से मूवमेंट स्टार्ट हुए, इंडियन नेशनल मूवमेंट स्टार्ट हुए, वो देख लेते हैं। हमने inspiration Lee political ideas of the west से, ठीक है। वेस्टर्न कंट्रीज में जो पॉलिटिकल आइडियाज चल रहे थे लिबर्टी के, इक्वालिटी से, इक्वालिटी के, हमने उनसे एक तरीके से इंस्पिरेशन ली, राइट। और इंडिया में एक, और इस वजह से ही हमने अपने नेशनल मूवमेंट्स स्टार्ट किए। बाकी कंट्रीज को हमने देखा कि ब्रिटेन, ब्रिटेन ने अपनी बाकी कॉलोनीज भी बनाई हुई थी, राइट। बाकी जगह भी ब्रिटेन ने अपनी कॉलोनीज बनाई थी। तो एक तरीके से हम उनसे इंस्पायर हुए कि यार बाकी कंट्रीज भी तो लड़ सकती हैं इन लोग से, हम लोग क्यों नहीं लड़ सकते हैं, हमें एक बार तो फाइट देनी चाहिए इन लोगों को, राइट। तो हम लोग एक तरीके से इंस्पायर हुए बाकी कंट्रीज से कि बाकी कंट्रीज भी ब्रिटेन को भगा सकती हैं अपने यहाँ से, तो हम भी अपने यहाँ से भगा सकते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ रिलीजियस फीलिंग्स का और रिलीजियस फेथ का एक तरीके से रिवाइवल हुआ, ठीक है। जो गणेश फेस्टिवल है वो वापस से मनाया जाने लगा महाराष्ट्र में, और भी ऐसे बहुत सारे फेस्टिवल्स का वापस से रिवाइवल हुआ। रिलीजियस फीलिंग्स जो है हमारी, जो दबा दी गई थी ब्रिटिश द्वारा, वो वापस से जागना स्टार्ट हुई इन नेशनल मूवमेंट्स के थ्रू, राइट। एक तरीके से ब्रिटिश की टुवर्ड्स द इंडिया, इंडियंस का इकोनॉमिक डिसकंटेंट था, इकोनॉमिकली ब्रिटिश हमने वीक बना दिया था, राइट। और हमारा डिसअपॉइंटमेंट था इकोनॉमिकली उनके टुवर्ड्स, क्योंकि हम गरीब होते जा रहे थे, राइट। तो इस वजह से भी एक तरीके से हमारा उनके टुवर्ड्स डिसअपॉइंटमेंट था, जिसकी वजह से नेशनल मूवमेंट्स स्टार्ट हुए। इंडियन प्रेस और वर्नैकुलर लिटरेचर की वजह से हम काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुए। इंडियन प्रेस जैसे अमृत बाजार पत्रिका और ऐसे बहुत सारे जो पेपर्स थे, राइट, उनमें जो आर्टिकल्स निकलते थे, उनमें जो चीज़ें निकलती थी, वो पढ़ के लोगों का एक तरीके से दिमाग खुल रहा था, ठीक है। वो सोचने पर मजबूर हो रहे थे, क्वेश्चन कर रहे थे हर चीज़ को। ये चीज़ ब्रिटिश को बहुत ज़्यादा खटक रही थी, that why they are questioning. Means of communication जो बढ़ रहा था इतना ज़्यादा, उसकी वजह से लोगों का दिमाग जो है चेंज हो रहा था, उसकी वजह से लोगों का दिमाग और ज़्यादा खुल रहा था, ठीक है। मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, प्रेस, इसी वजह से तो बंगाल का पार्टीशन हो गया, राइट, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन की वजह से, क्योंकि बंगाल में इतना ज़्यादा रेज उठ रहा था कि वो ब्रिटिश को बर्दाश्त नहीं हो रहा था। ब्रिटिश समझ गई थी कि अगर बंगाल में रेज और ज़्यादा बढ़ने लगा ना, वो पूरी कंट्री में फैल रहा था, तो हम बचेंगे नहीं, इसीलिए उठा के बंगाल का पार्टीशन कर दिया गया था, राइट। एक तरीके से रेशियली लोगों का गुस्सा बढ़ रहा था इस रूलिंग क्लास के towards. Indian National Congress was founded in 1885, ठीक है, 1885 में हमारी आईएनसी बनी, ठीक है, और सबने फर्स्ट एक तरीके से सेशन में इसने रेजोल्यूशन पास किया और उस रेजोल्यूशन में इसने एक तरीके से डिससेटिस्फैक्शन दिखाया एग्जिस्टिंग सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट के टुवर्ड्स। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने एक तरीके से रिफॉर्म्स मांगे और एक्सपेंशन मांगा लेजिस्लेटिव काउंसिल्स का, है ना, और कहा कि जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं उनको बढ़ाया जाए इस काउंसिल में और उनकी पावर्स भी इंक्रीज की जाए। लॉर्ड वाइसरॉय डफरिन ने, ठीक है, वाइसरॉय लॉर्ड डफरिन ने एक तरीके से एक्सेप्ट की कांग्रेस की डिमांड्स और एक रिपोर्ट बना के सेंड की ब्रिटिश गवर्नमेंट को, ठीक है। इस रिपोर्ट के बेसिस पर एक बिल इंट्रोड्यूस हुआ एंड पास हुआ दो साल बाद और वो बना Indian councils act of 1892। वही अब हम डिस्कस करेंगे इंडियन काउंसिल्स एक्ट ऑफ 1892। देखते हैं इसने क्या चीजें अचीव की हैं। इसने मेंबर्स बढ़ा दिए सेंट्रल और प्रोविंशियल काउंसिल्स के, पार्शियली आप कह सकते हो इलेक्शन सिस्टम को भी इंट्रोड्यूस किया, ठीक है, और जो काउंसिल के फंक्शंस हैं उनको भी एनलार्ज किया, ठीक है। Governor General's council was not to have less than, अब गवर्नर जनरल की काउंसिल को भी बढ़ाया गया और कहा गया कि इसमें 10 से कम लोग नहीं होंगे और 16 से ज्यादा नहीं होंगे। उसमें था जो अभी हमने पहले वाला एक्ट डिस्कस किया उसमें कितना था, 6 से कम नहीं होंगे और 12 से ज्यादा नहीं होंगे। इसमें क्या है, 10 से कम नहीं होंगे और 16 से ज्यादा मेंबर्स नहीं होंगे। इनके पास ये भी ताकत थी गवर्नर जनरल के पास कि ये एक तरीके से रेगुलेशंस बना सकते हैं for the nomination of additional members. Additional members को अगर लाना है काउंसिल में तो वो यही नॉमिनेट कर सकते हैं। बॉम्बे और मद्रास में कितना नंबर होना चाहिए था मेंबर्स का, not less than 8 and not more than 20। 8 से कम नहीं होने चाहिए थे मेंबर्स और 20 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए थे। अब काउंसिल के पास यहाँ पे ताकत दी गई कि वो बजट को डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है, और कुछ रेस्ट्रिक्शंस रहेंगे उनके ऊपर क्वेश्चंस पूछने पर, यानी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं लेकिन कुछ रेस्ट्रिक्शंस रहेंगे, right. But the president of the council had power to disallow any question without giving a reason. जो प्रेसिडेंट रहेगा काउंसिल का, ठीक है, वो किसी भी क्वेश्चन को डिसअलाउ कर सकता है, वो किसी भी क्वेश्चन को डिनाई कर सकता है कि मैं इस क्वेश्चन का आंसर नहीं करूंगा विदाउट गिविंग एनी रीजन, बिना कोई रीजन दिए। डिफेक्ट्स क्या थे वो देखते हैं। जो सिस्टम ऑफ इलेक्शन ये एक्ट लेकर आया था वो बहुत ज्यादा डिफेक्टिव था, राइट, बिकॉज इसने एक तरीके से रियल सेंस में लोगों को रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया था। कुछ लोगों की जो क्लास थी वो ओवर रिप्रेजेंटेटेड थी, ठीक है, बहुत ज्यादा ही उनको रिप्रेजेंटेशन मिल गया था। कुछ जो लोग थे उनको बिल्कुल ही रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला था, राइट। तो ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक था और डिफेक्टिव था, राइट।
Power of legislative council was very limited. Legislative council का पावर बहुत ज़्यादा लिमिटेड था, बहुत ज़्यादा कम था, है ना। नॉन ऑफिशियल मेंबर्स तो बहुत ज़्यादा कम हो गए थे, उनका जो नंबर्स था बहुत ज़्यादा गिर गया था। Again a very important topic, Indian Councils Act of 1909 और द मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स। इतनी ज़्यादा मेहनत चल रही है आपके लिए, आई होप आप शेयर कर रहे हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Thank you. Telegram channel को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलती है आपको, वीडियो के नोट्स भी वहीं पर मिल जाते हैं। अच्छा, मोर्ले मिंटो एक ही इंसान नहीं है। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का नाम लॉर्ड मोर्ले था, वाइसरॉय का नाम लॉर्ड मिंटो था, राइट। ये दो अलग-अलग लोग थे, इसीलिए हम लोग कहते हैं मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स, राइट। जो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स की पावर थी, जैसे सेंट्रल और प्रोविंशियल, इन दोनों की ही जो नंबर्स थे, ठीक है, साइज और पावर, वो दोनों ही इंक्रीज हुए थे, राइट। एडिशनल मेंबर्स जो थे गवर्नर जनरल की काउंसिल में 16 से बढ़ाकर 60 कर दिए गए, ठीक है, 16 से उनका नंबर बढ़ाकर 60 कर दिया गया, राइट। जो काउंसिल थी अब उनके पास ता-, ताकत थी कि वो डिस्कस कर सकते हैं और रेजोल्यूशन ला सकते हैं बजट को लेके, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लेके, ठीक है, लेकिन उनके पास वोट करने की ताकत नहीं रहेगी। नया फेज स्टार्ट होता है गाइस, हम एक नए फेज में एंटर करने जा रहे हैं। 1919 to 1947, introduction of self government, right. बहुत इंपॉर्टेंट फेज स्टार्ट होने जा रहा है। मैं फिर से आपसे कह रही हूँ कि प्लीज कंपेयर करते चलिएगा जो भी चीजें आप यहाँ पे सुन रहे हो, जो भी चीजें सुनाई दे रही है तुमको, जो भी चीजें पढ़ रहे हो, उसको इंडियन सिनेरियो से कंपेयर करना है आपको। पहला है the government of India act 1919, Montagu Chelmsford reforms. Morley Minto reforms बुरी तरीके से फेल हो गए, वो सेटिस्फाई नहीं कर पाए इंडियंस को, एक तरीके से पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट वो कंट्री में नहीं ला पाए। इंडियन नेशनल कांग्रेस की डिमांड्स बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी एक तरीके से, अ, पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट के लिए, ठीक है, एक अच्छी गवर्नमेंट के लिए उसकी डिमांड्स बढ़ती ही जा रही थी। तो एक तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डिक्लेरेशन दिया for the future policy of his majesty's government. His majesty जब मैं बोलती हूँ तो आप समझिए क्वीन या किंग जो है इंग्लैंड के, ठीक है, his majesty's government was that, ठीक है, मतलब कि फ्यूचर गवर्नमेंट जो होगी ब्रिटेन की या ब्रिटिश की वो कैसी होगी। तो ये लाइन जो यहाँ पे पैरा नहीं मैंने लिखा है, in increasing association of Indians in every branch of the administration and the gradual development of self government, ठीक है, ये जो पैरा है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए, मैं पहले ही बता दे रही हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये पैरा आपको बता रहा है कि जो फ्यूचर गवर्नमेंट होगी वो कैसी होने वाली है, राइट। इस पूरे पैराग्राफ में वो चीज़ पता चल रही है। Increasing association of Indians in every branch of the administration, यानी जो इंडियंस हैं उनका एक तरीके से पार्टिसिपेशन एडमिनिस्ट्रेशन की हर ब्रांच में बढ़ेगा, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन में इंडियंस का पार्टिसिपेशन बढ़ने वाला है, ठीक है। And the gradual development of self governing institutions, एक तरीके से जो सेल्फ गवर्निंग इंस्टीट्यूशंस है, ठीक है, उनका भी डेवलपमेंट होगा। With a view to progressive realization of responsible government in British India, ठीक है। किस क्यों होगा इनका डेवलपमेंट, क्यों सेल्फ गवर्निंग इंस्टीट्यूशंस आएंगे, क्यों इंडियंस का पार्टिसिपेशन बढ़ेगा? With a view to progressive realization of responsible government in British India, ठीक है, क्योंकि एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट चाहिए ब्रिटिश इंडिया के लिए, ठीक है, as an integral part of the British Empire. ये खटक गया, ये चुभ गया लोगों को, राइट right? तुमने अभी तक अच्छी अच्छी चीजें कही, वो हमें अच्छा लगा कि हमारी फ्यूचर गवर्नमेंट जो होगी उसमें इंडियंस का पार्टिसिपेशन बढ़ेगा एडमिनिस्ट्रेशन में, सेल्फ गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस का और ज्यादा डेवलपमेंट होगा, ठीक है। एक तरीके से ये सब सही था, एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के लिए सारी चीजें चाहिए, सब सही था। लेकिन जब तुमने ये कहा as an integral part of the British Empire, यानी अभी भी तुम साले इंडिया छोड़कर जाने वाले नहीं हो, ये चुभ गया लोगों को। इस वजह से बहुत ज्यादा गुस्सा था लोगों में कि लोग मान ही नहीं रहे हैं, हम कब से बोल रहे हैं, ये लोग मान ही नहीं रहे हैं, right. As an integral part of the British Empire, यानी ये जो सब कुछ होगा इसमें ब्रिटिश एम्पायर का हाथ ऊपर से रहेगा, अभी भी ब्रिटिश एम्पायर जाने के लिए रेडी नहीं है। This step paved the path for independence of India. इस स्टेप की वजह से, ब्रिटिश के इस स्टेप की वजह से एक तरीके से इंडिपेंडेंस के रास्ते पर हम चल चुके थे। मेन फीचर्स क्या है एक्ट ऑफ 1919 के लिए, ये डिस्कस करते हैं। इस एक्ट ने इंडियन से झूठा प्रॉमिस किया कि वो उन्हें रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट देगा। This act introduced the system of dyarchy in provinces. बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब होता है double rule. Dyarchy in provinces का इसका एक तरीके से ऑब्जेक्टिव था कि जो नेटिव्स हैं, ठीक है, जो लोकल पीपल है, उनको एक तरीके से सेल्फ गवर्नमेंट की ट्रेनिंग देना, right, in matter of legislation subjects, ठीक है, लेजिस्लेट कैसे किया जाता है किसी सब्जेक्ट पर, लॉ कैसे बनाया जाता है, ठीक है, इन सारी चीज़ों के बारे में उनको ट्रेनिंग देना। जो सब्जेक्ट्स थे, ठीक है, डिफरेंट, जैसे एजुकेशन हो गई, हेल्थ हो गई, ऐसे करके जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स थे, लेजिस्लेशन के सब्जेक्ट थे, जिन चीज़ों पर लॉज बनाए जाते हैं, उन चीज़ों को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया, उन सब्जेक्ट्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया, सेंट्रल एंड दूसरा प्रोविंशियल। जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स थे वो फर्दर डिवाइड हुए रिजर्व्ड और ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स में, राइट। जैसे कि पुलिस, जस्टिस, फाइनेंस एटसेट्रा, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दस इनको रिजर्व्ड सब्जेक्ट्स की कैटेगरी में डाला गया, ठीक है। एंड इन सब्जेक्ट्स को कौन गवर्न करेगा? गवर्नर, ठीक है, and his executive council. Governor के पास ताकत थी कि वो मिनिस्टर्स और एग्जीक्यूटिव काउंसिल दोनों की ही बातों के को ओवरराइड कर सकता है, राइट, दोनों की बातों को काट सकता है और अपनी बात आगे रख सकता है, उसके पास ताकत थी। जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी उसके पास ताकत थी कि वो जो लेजिस्लेट कर सकती है प्रोविंशियल मैटर्स में ही, राइट, जो उसकी प्रोविंस से रिलेटेड मैटर्स हैं सिर्फ उसी में वो बोल सकती है जो उसको बोलना है। लेकिन इस केस में भी प्रोविंशियल लेजिस्लेशन, लेजिस्लेचर्स पर बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस थे, उनके लेजिस्लेटिव पास पर बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस थे, राइट। गवर्नर जनरल की परमिशन कुछ, कुछ केसेस में लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। जिस केस पे अगर आप लॉ बना रहे हो तो कुछ केसेस में गवर्नर जनरल की परमिशन लेना ज़रूरी था, और उसके पास अभी भी पावर था बिल को वीटो करने का, राइट, बिल को कैंसिल करने का। और जो प्रपोर्शन था इलेक्टेड मेंबर्स का वो इंक्रीज कर दिया गया, ठीक है, इलेक्टेड मेंबर्स का जो नंबर था वो बढ़ा दिया गया। And there were separate electorate for Muslims, Muslims के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट्स भी थे, राइट। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कम्युनल इलेक्टोरेट्स का कॉन्सेप्ट आ, आ चुका था यहाँ पे। हिंदूज मुस्लिम्स को डिवाइड करने की यहाँ पे चीज़ें स्टार्ट हो चुकी थी, सिचुएशंस बनना शुरू हो चुकी थी। ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट का मैंने एग्जाम्पल नहीं दिया था, ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स के एग्जाम्पल है हेल्थ, एजुकेशन, मतलब लेस इंपॉर्टेंट चीज़ें, राइट। हेल्थ, एजुकेशन ये थोड़ी कम इंपॉर्टेंट चीज़ें, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें जस्टिस, पुलिस, फाइनेंस, वो सारी चीज़ें तो गवर्नर के पास थी, ये सारी चीज़ें मिनिस्टर्स के पास थी। सेंट्रल गवर्नमेंट देखते हैं इस, इस एक्ट ने कैसी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाई है। जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी वो किसकी, किसको रिस्पॉन्सिबल थी, किसको अकाउंटेबल थी? जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी वो एक तरीके से अकाउंटेबल थी ब्रिटिश पार्लियामेंट को, ठीक है। ब्रिटिश पार्लियामेंट को ही वो जवाब देती थी जो कुछ भी होता था, ठीक है। किसके थ्रू जवाब देती थी? सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट के through, right. Secretary of the state के थ्रू वो अपनी बात रखती थी ब्रिटिश पार्लियामेंट के सामने। Central government, central legislature was to have a bicameral legislature. Guys, come on, compare करो कितना सही है। राज्यसभा, लोकसभा, वहां पे भी बाइकेमरल लेजिस्लेचर। देखो सेंट्रल लेजिस्लेचर जो था उसके पास बाइकेमरल लेजिस्लेचर था, राइट, यानी दो हाउसेस थे उसके पास। It was now a more representative body, ये और ज्यादा रिप्रेजेंटेटिव बन रही थी अपने स्ट्रक्चर में। काउंसिल ऑफ स्टेट जो था वो अपर हाउस था, ठीक है। सेंट्रल लेजिस्लेचर में दो हाउसेस थे, ठीक है, उसमें काउंसिल ऑफ स्टेट जो था वो अपर हाउस था जिसमें 60 मेंबर्स थे, ठीक है, और 34, 60 में से 34 मेंबर्स इलेक्टेड थे, right. Legislative assembly lower house था जिसमें 144 मेंबर्स थे, जिसमें से 104 इलेक्टेड थे एंड बाकी जो उसमें से बच जाते थे वो नॉमिनेटेड थे। कंफ्यूजिंग है चीजें, मुझे समझ में आ रहा है, अगर कुछ नहीं समझ में आता है आपको तो कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। लॉ पीस मेरी इंस्टा आईडी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, वहां पर भी आप, आप मुझे बता सकते हो। मैं समझ रही हूँ चीजें कॉन्ट्रेडिक्टरी होंगी, नेट पे कुछ और लिखा होगा, आपकी बुक में कुछ और लिखा होगा। मैं आपको हाईली हाईली रिकमेंड करूंगी अपनी बुक से स्टिक रहें और अपनी बुक पे ही उसको फॉलो करें जो बुक में लिखा है, राइट। जो अभी मैंने बताया आपको 144 मेंबर्स में से 104 इलेक्टेड रहेंगे, बाकी नॉमिनेटेड रहेंगे। उन नॉमिनेटेड मेंबर्स में से भी, ठीक है, उन नॉमिनेटेड मेंबर्स में से भी 26 मेंबर्स ऑफिशियल्स रहेंगे, राइट। दोनों ही हाउसेस के पावर्स इक्वल थे लगभग, ठीक है, लेकिन जो क्या कहते हैं बिल को वीटो करने का पार था, ठीक है, बिल को कैंसिल करने का पार था, वो एक तरीके से लोअर हाउस के पास था, ठीक है, लोअर हाउस के पास थी ये पार कि बिल को वीटो किया जा सकता है, बिल को रोका जा सकता है। फाइनेंशियल बिल्स के केस में दोनों ही हाउसेस के पास इक्वल पावर थी। लेकिन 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 ट्विस्ट यहाँ पे ये है, जो सेंट्रल लेजिस्लेचर है उसके पास अभी भी ताकत थी कि वो इंडिया में किसी भी सब्जेक्ट से, ठीक है, किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर, भले ही वो क्या कहते हैं प्रोविंशियल का सब्जेक्ट हो, भले ही वो क्या कहते हैं अपर हाउस लोअर हाउस कहीं का भी सब्जेक्ट हो, राइट, उसके ऊपर वो लॉ बना सकता है, ठीक है, भले ही वो हेल्थ हो, एजुकेशन हो, भले ही वो फाइनेंस हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, उसके ऊपर वो एक तरीके से लॉ बना सकता है। ये ताकत अभी भी सेंट्रल लेजिस्लेचर के पास थी। गवर्नर जनरल के पास अभी भी ओवरराइडिंग पावर्स थी इन रिस्पेक्ट ऑफ लेजिस्लेचर्स, ठीक है, अभी वो भी वो एक तरीके से लेजिस्लेचर की बात को हटाकर अपनी बात आगे रख सकता था। इसकी बात ज्यादा इंपॉर्टेंट थी लेजिस्लेचर की बात से। अभी भी गवर्नर जनरल का एक, एक तरीके से परमिशन लेनी पड़ती थी कुछ मैटर्स में अगर हमें बिल इंट्रोड्यूस करना है तो, कुछ मैटर्स में अगर हमें बिल लेकर आना है, कोई लॉ लेकर आना है तो हमें गवर्नर जनरल की परमिशन लेनी पड़ती थी। गवर्नर जनरल के पास ताकत थी, वो कोई भी बिल को रिजर्व कर सकता है for consideration of the crown, ठीक है, कोई भी बिल को वो रोक सकता है और दे रिजर्व कर सकता है कि उसके लिए क्राउन की परमिशन लेना ज़रूरी है और क्राउन के पास उस बिल को भेज सकता है। इसके पास ताकत थी कि वो किसी भी बिल को सर्टिफाई कर सकता है और साइन करके उसे लॉ बना सकता है, भले ही लेजिस्लेचर चाहता हो या ना चाहता हो, ठीक है, लेजिस्लेचर के अगेंस्ट जाकर भी ये लॉज बना सकता है और उस लॉ का वैसा ही इफेक्ट होगा जैसे कि उसे लेजिस्लेचर ने खुद पास किया हो, राइट। उसके पास वैसा ही इफेक्ट होगा, उस लॉ की वैसी ही ताकत होगी जैसे उसे वो लॉ वैसे ही बाइंडिंग होगा जैसे कि उसे लेजिस्लेचर ने खुद पास किया हो, राइट। तो इसके पास एक तरीके से ये भी ताकत थी। तो हमारे हाथ में बचा क्या? कुछ भी नहीं, राइट। अभी भी इनके पास ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर थी, right, in cases of emergency.
सेंट्रल लेजिस्लेचर के पास ताकत थी, किसी भी मैटर पर लेजिस्लेट कर सकती, किसी भी मैटर पर लॉ बना सकती है। अब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, थर्टींथ पॉइंट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लिखा है कि सपोज अगर कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, ठीक है, सेंट्रल और प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स के बीच में, कोई एक सब्जेक्ट है और हमें समझ नहीं आ रहा कि सेंट्रल का सब्जेक्ट है या प्रोविंस का सब्जेक्ट है, राइट, दोनों में कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है, तो अब ये चीज कौन डिसाइड करेगा? ये चीज कोर्ट्स नहीं डिसाइड करते थे कि वो सब्जेक्ट सेंट्रल है या प्रोविंशियल है, ये चीज डिसाइड करता था गवर्नर जनरल कि वो सब्जेक्ट प्रोविंशियल है या सेंट्रल है। दस तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अभी भी, अभी भी इंडिया में एक सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट थी, ठीक है, बिकॉज गवर्नर जनरल के पास इतनी ज्यादा ताकत है, राइट, वो तो एक तरीके से सेंटर में अभी भी बैठा हुआ है, तो अभी भी इंडिया में एक तरीके से सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट चल रही थी। डीमेरिट्स या शॉर्टकमिंग्स क्या है एक्ट ऑफ 1919 के, वो डिस्कस करते हैं। अभी भी सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट है, पहला तो यही डीमेरिट है आपका। दूसरा है कि प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को कुछ सब्जेक्ट्स पर अगर बिल पास करना था तो गवर्नर जनरल की परमिशन लेनी पड़ती थी। This is the main problem, ये बंदा हट नहीं रहा था, राइट, ये अगर हट जाता तो एक तरीके से पावर पूरी पूरी इंडिया के हाथ में आ जाती। तो गवर्नर जनरल की जो ताकत थी वो कम हो ही नहीं रही थी, वो हट ही नहीं रही थी। फाइनेंस, वही बात है, फाइनेंस एक रिजर्व्ड सब्जेक्ट बना दिया गया था, तो ये मिनिस्टर के हाथ में था ही नहीं, राइट, ये मिनिस्टर के हाथ में था ही नहीं, ये एग्जीक्यूटिव काउंसिल के हाथ में था, ठीक है, जिसकी वजह से अगर मिनिस्टर को कुछ चीज़ें इंप्लीमेंट करनी थी, कुछ प्रोग्रेसिव मेजर्स लेकर आने थे, तो उसके पास फंड्स रहते ही नहीं थे। प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में जो मिनिस्टर्स हैं उनकी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी, राइट। इंडिया में कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का सिस्टम फॉलो होता है, राइट, उसका प्रिंसिपल फॉलो होता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जैसा कोई प्रोविजन था ही नहीं, ठीक है, सबसे बड़ा ब्लंडर था ये। simon commission को देखते हैं। ये जो मैंने पार्ट वन बनाया है वीडियो को और ये जो पार्ट टू में आप चीज़ें देख रहे हो, एक तरीके से आप इसको कह सकते हो क्रैश कोर्स है मॉडर्न हिस्ट्री का, ठीक है। इतनी शॉर्ट में मॉडर्न हिस्ट्री आपको कोई नहीं पढ़ा पाएगा जितना आपको यहाँ पे मिल रहा है विद नोट्स, ठीक है। तो प्लीज़ इस चीज़ को कंसिडर करिएगा। डिमांड उठी रिफॉर्म्स की, ठीक है, लोग अभी भी सेटिस्फाई नहीं थे, इसकी वजह से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक कमीशन अपॉइंट की जिसको स्टैट्यूटरी कमीशन थी वो एक, जिसका नाम था simon commission, ठीक है। simon commission एक स्टैट्यूटरी कमीशन थी जिसे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया था। कमीशन का काम था कि वो एक तरीके से इंक्वायर करे और रिपोर्ट करे on the working of the act in 1927, ठीक है। 1927 में इसका काम स्टार्ट हुआ कि तुम रिपोर्ट करो और इंक्वायर करो एक्ट के बारे में। जॉन साइमन जो था वो इस कमीशन का हेड था, ठीक है, और इसने अपनी रिपोर्ट सबमिट की 1930 में। रिपोर्ट जो है वो डिस्कस हुई राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, ठीक है, जिसमें कि इंडिया के भी रिप्रेजेंटेटिव्स मौजूद थे और ब्रिटिश के भी मौजूद थे।
एक वाइट पेपर प्रिपेयर किया गया, ठीक है, कॉन्फ्रेंस में, जिसमें क्या कहते हैं आउटलाइंस मौजूद थी रिफॉर्म्स की कि क्या क्या रिफॉर्म्स होंगे, कैसे कैसे होंगे, राइट, वो सब कुछ मौजूद था उस वाइट पेपर में। ये वाइट पेपर जो है ये सबमिट किया गया सिलेक्ट कमेटी को पार्लियामेंट की, ब्रिटिश पार्लियामेंट की सिलेक्ट कमेटी को ये वाइट पेपर सबमिट किया गया, ठीक है। फिर उस कमेटी के रिकमेंडेशंस पर, उस कमेटी के रिकमेंडेशंस पर government of India act 1935 पास हुआ, ठीक है। अब हम वही डिस्कस करेंगे the government of India act 1935। बहुत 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 इंपॉर्टेंट है यार, मतलब upsc में मैं नहीं मानती इससे कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, इससे क्वेश्चंस जरूर आने वाले हैं, राइट। मैं बताती हूँ क्यों, क्योंकि इस ये जो हमारा प्रेजेंट Constitution है उससे बहुत मिलता जुलता है, बहुत मिलता जुलता है, राइट। वो आपको आगे पता चलेगा कैसे। पहली सिमिलैरिटी में मिल गई, it was a lengthy document, ये एक लेंदी डॉक्यूमेंट था। तो Indian Constitution कितना बल्कि है, राइट, वर्ल्ड का सबसे लेंदीएस्ट Constitution है। 321 सेक्शंस थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में विद 10 स्केड्यूल्स। ये एक तरीके से मिनी Constitution दिया था ब्रिटिश ने हमें, राइट। उसने Constitution बनाया था इंडिया का, आप कह सकते हो। 321 सेक्शंस थे इसमें और 10 स्केड्यूल्स थे। इस एक्ट ने कहा कि एक ऑल इंडिया फेडरेशन बनेगी, तो हम कह सकते हैं अभी तक जो हम पढ़ रहे थे वो हम एक सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट की बात कर रहे थे, अब हम एक फेडरेशन की तरफ बढ़ रहे हैं, राइट। यूनिटरी सिस्टम से हम अब एक फेडरल सिस्टम की तरफ बढ़ रहे हैं। तो इस एक्ट ने कहा कि एक ऑल इंडिया फेडरेशन बनेगी जिसमें ब्रिटिश इंडिया प्रोविंसेस होंगे, ठीक है, ब्रिटिश इंडिया के प्रोविंसेस होंगे और वो इंडियन स्टेट्स होंगे जो इसको ज्वाइन करना चाहते हैं, राइट। यानी इंडियन स्टेट्स को फोर्स नहीं किया गया कि इसे ज्वाइन करो, इस फेडरेशन को ज्वाइन करो, वो उनके ऊपर था कि उन्हें ज्वाइन करना है या नहीं ज्वाइन करना है इस फेडरेशन को, राइट। जो भी इंडियन स्टेट इसको ज्वाइन करेगा, इस फेडरेशन को ज्वाइन करेगा, उसे एक तरीके से अपनी अथॉरिटी गिव अप करनी पड़ेगी, अपनी अथॉरिटी छोड़नी पड़ेगी, राइट। और वो अथॉरिटी किसके पास जाएगी? फेडरल गवर्नमेंट के पास जाएगी, राइट। और उस स्टेट को साइन करना होगा इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, ठीक है, उस स्टेट को एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करना जरूरी है। इंडियन स्टेट के रूलर्स ने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया, इस चीज़ को उन्होंने नहीं फॉलो किया, दस फेडरेशन कभी बनी ही नहीं, राइट। जो प्रोविंसेस में डायआर्की इंट्रोड्यूस की गई थी, अब वो प्रोविंसेस से डायआर्की हटा दी गई और सेंटर में ले आया गया उसे, राइट। प्रोविंसेस से डायआर्की को रिमूव करके सेंटर में ले आया गया, राइट। एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी कौन था सेंटर में? Governor general. इस एक्ट से एक तरीके से प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की स्टार्ट हुई, ठीक है, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मिलना शुरू हुई। जो प्रोविंसेस थे उनके पास एक तरीके से अब ताकत थी कि वो उन्हें डिपेंड होने की जरूरत नहीं है सेंट्रल लेजिस्लेचर के ऊपर, वो लोग ऑटोनॉमस यूनिट्स बन चुके हैं एडमिनिस्ट्रेशन के, ठीक है, वो अपना काम अब खुद देख सकते हैं। तो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का कॉन्सेप्ट यहीं से निकल कर आया। Provinces were now independent of central legislature. जो आपका क्या कहते हैं प्रोविंशियल एक तरीके से सिस्टम था, प्रोविंशियल मशीनरी थी, उसकी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी कौन था? उसकी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी था गवर्नर, ठीक है, गवर्नर जनरल नहीं, गवर्नर, ठीक है। और governor was to exercise power. Governor कैसे अपनी पावर एक्सरसाइज करेगा? क्राउन के बिहाफ पर, ठीक है, क्राउन के बिहाफ पर वो अपनी पावर एक्सरसाइज करता था। और ये गवर्नर गवर्नर जनरल के सबऑर्डिनेट नहीं था, ठीक है, ये गवर्नर एक तरीके से गवर्नर जनरल के नीचे नहीं था। लेकिन, लेकिन ये जो गवर्नर था, जो प्रोविंस का गवर्नर था, जो प्रोविंस की एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी थी, ठीक है, इसको जो भी करना था वो अपनी मिनिस्टर्स की एडवाइस पर करना था, राइट, मिनिस्टर्स के कहने पर करना था, on the aid and advice of ministers, on the aid and advice of ministers. ये बात को समझो, ये Indian Constitution में है। प्रेसिडेंट कैन नॉट एक्ट, ठीक है, प्रेसिडेंट अपने से ही एक्ट नहीं करता है, president acts on the aid and advice of council of ministers, council of ministers की एडवाइस पर, ठीक है, एक्ट करते हैं इंडियन प्रेसिडेंट। ये लिखा हुआ है Constitution में, वही यहाँ पर भी है। The governor of a province was required to act in the advice of ministers, on the advice of ministers. और ये मिनिस्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे लेजिस्लेचर को, ठीक है, कुछ भी गलत होता तो ये मिनिस्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे लेजिस्लेचर को, यानी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का भी कॉन्सेप्ट आ गया। तो यहाँ पे भी तो यही है Indian Constitution में, council of ministers are collectively responsible, right. समझो चीजों को। इस एक्ट के भी बहुत सारे डिफेक्ट्स थे। जो फेडरल लेजिस्लेचर थी उसके दो हाउसेस थे, council of states and legislative assembly. Legislative assembly में कितने मेंबर्स थे? 375 मेंबर्स थे, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली लोअर हाउस था, उसके 375 मेंबर्स थे, जिसमें से 250 मेंबर्स ब्रिटिश इंडिया के थे एंड 125 मेंबर्स इंडियन स्टेट्स के थे, ठीक है। और इसका टेन्योर कितना था? 5 साल के लिए बैठती थी, लेकिन उसके पहले भी डिसॉल्व की जा सकती थी। Council of state upper house, इसमें कितने मेंबर्स थे? 260 मेंबर्स थे, 156 मेंबर्स ब्रिटिश इंडिया के थे और 6 नॉमिनेट करता था गवर्नर जनरल, और बाकी जो मेंबर्स बचते थे वो डायरेक्टली इलेक्ट होते थे। 104 members were nominated by the princes of Indian states, और 104 मेंबर्स इंडियन स्टेट्स के जो प्रिंस थे वो नॉमिनेट करते थे। फेडरल लेजिस्लेचर के बाद बहुत ही लिमिटेड पावर थी, ठीक है। अगर डेडलॉक हो जाता था अपर और लोअर हाउस में, ठीक है, लोअर और अपर हाउस आपस में किसी चीज पर अग्री नहीं कर रहे, एक डेडलॉक बन गया है, तो इस डेडलॉक को ब्रेक कैसे करना है, उसके लिए एक अलग से जॉइंट सेशन होता था। हमारे यहाँ भी तो यही होता है, Indian Constitution में क्या होता है, अगर डेडलॉक आ जाता है तो एक जॉइंट सेशन नहीं रखता है president, president keeps a joint session also, right. Rajya Sabha और लोकसभा का एक जॉइंट सेशन भी होता है। वही गवर्नर ऑफ प्रोविंस जो है उसके पास डिस्क्रिशनरी पावर था, ठीक है, मतलब वो जो सोच रहा है उस, उसका अपनी मर्जी से भी वो कोई पावर को एक्सरसाइज कर सकता है, अपने डिस्क्रिशन पर भी कोई पावर को एक्सरसाइज कर सकता है, डिस्क्रिशनरी पावर था उसके पास, ठीक है। और जो दूसरा पावर था वो एक्सरसाइज कर सकता है, लेकिन उसको मिनिस्टर्स की एडवाइस लेना ज़रूरी है, जो मिनिस्टर्स उससे करवाएँगे उसको करना ज़रूरी है, वो उनकी एडवाइस के अगेंस्ट नहीं जा सकता है। पॉइंट नंबर 16 हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस एक्ट ने एक तरीके से पावर का थ्री फोल्ड डिवीजन किया, पावर को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया, ठीक है, between the centre and the provinces. Centre और प्रोविंस के बीच में पावर को थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया गया, फेडरल लिस्ट, प्रोविंशियल लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। हमारे यहाँ क्या क्या है, हमारे क्या है, यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और एक कॉन्करेंट लिस्ट है। यहाँ पर क्या है, फेडरल लिस्ट, प्रोविंशियल लिस्ट और concurrent list. Federal legislature laws बनाता था उन सब्जेक्ट्स पर जो फेडरल लिस्ट में मौजूद है, ठीक है। फेडरल लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स मौजूद हैं, फेडरल लेजिस्लेचर सिर्फ उन्हीं सब्जेक्ट्स पर लॉज बनाता था। कितने सब्जेक्ट्स मौजूद थे फेडरल लिस्ट में? 59। फेडरल सब्जेक्ट्स नेशनल इंपॉर्टेंस के रहते थे, जैसे कि करेंसी, एक्सटर्नल अफेयर्स एटसेट्रा, ये सारे। तो यही चीज़ें तो यूनियन लिस्ट में भी मौजूद हैं आज, है ना। जो डिफेंस, ऐसी जो इंपॉर्टेंट नेशनल इंपॉर्टेंस की जो चीज़ें हैं वो यूनियन लिस्ट में मौजूद है Indian Constitution में, वही चीज़ें यहाँ पर फेडरल लिस्ट में मौजूद हैं। प्रोविंशियल लेजिस्लेचर सिर्फ उन्हीं सब्जेक्ट्स पर लॉज बना सकता था जो प्रोविंशियल लिस्ट में मौजूद थे। कितने सब्जेक्ट्स मौजूद थे प्रोविंशियल लिस्ट में? 54, राइट। प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स लोकल इंपॉर्टेंस के रहते थे, जैसे कि पुलिस, एजुकेशन एटसेट्रा, ठीक है। लोकल इंपॉर्टेंस के सब्जेक्ट्स जो थे वो प्रोविंशियल लिस्ट में मौजूद थे। तो यही तो स्टेट लिस्ट में आज होता है, है ना। स्टेट लिस्ट में भी लोकल इंपॉर्टेंस के सब, सब्जेक्ट्स मौजूद रहते हैं, है कि नहीं। अब पॉइंट नंबर 21, फेडरल और प्रोविंशियल लेजिस्लेचर दोनों ही, दोनों ही federal and provincial legislature legislate कर सकती हैं या लॉज बना सकती हैं उन सब्जेक्ट्स पर जो कॉन्करेंट लिस्ट में मौजूद हैं, ठीक है। यानी कॉन्करेंट लिस्ट में जो भी आइटम्स मौजूद हैं उनके ऊपर फेडरल और प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स दोनों ही लॉज बना सकती हैं। तो कितने सब्जेक्ट्स मौजूद है कॉन्करेंट लिस्ट में? 26, 26। कॉन्करेंट लिस्ट में कैसे सब्जेक्ट्स मौजूद हैं यहाँ पे? Criminal law, marriage, divorce etcetera, है ना। तो ऐसे ही तो आज यहाँ भी होता है, यूनियन और स्टेट दोनों ही कॉन्करेंट लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स मौजूद है उन पर लॉस बना सकती है। Indian Constitution में भी तो यही होता है।
इमरजेंसी के दौरान, राइट, कोई ऐसी सिचुएशन आ गई जो बहुत इमरजेंट है, इमरजेंसी की सिचुएशन आ गई अगर, ठीक है, तो जो फेडरल लेजिस्लेचर है वो प्रोविंशियल लेजिस्ले-, प्रोविंशियल लिस्ट के भी सब्जेक्ट्स पर लॉज बना सकती है, ठीक है। यानी अगर कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है जो इमरजेंसी की सिचुएशन है, उस सिचुएशन में जो फेडरल लेजिस्लेचर है, ठीक है, जो फेडरल लेजिस्लेचर है वो प्रोविंशियल लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर लॉज बना सकती है, राइट। और वो इमरजेंसी कौन प्रोक्लेम करेगा? गवर्नर जनरल। गवर्नर जनरल के पास ताकत रहेगी टू प्रोक्लेम इमरजेंसी। इंडिया में क्या होता है? President has power to proclaim emergency, right. President के पास ताकत रहती है कि वो इमरजेंसी को प्रोक्लेम कर सकते हैं। यहाँ पर यह ताकत गवर्नर जनरल के पास है, राइट। यही सेम सिचुएशन इंडिया में भी होती है। जब इमरजेंसी लग जाती है तो जो यूनियन गवर्नमेंट है वो स्टेट गवर्नमेंट के पावर्स ले लेती है, राइट। यूनियन पावरफुल हो जाता है, जो सेंटर है वो पावरफुल हो जाता है इमरजेंसी की सिचुएशन में, राइट। तो यूनियन गवर्नमेंट के पास ताकत आ जाती है कि जो स्टेट लिस्ट में सब्जेक्ट्स मौजूद हैं उन पर भी वो लॉज बना सकती है, राइट। तो यही तो यहाँ पे भी हो रहा है। जो फेडरल लेजिस्लेचर है इमरजेंसी के दौरान वो ताकतवर हो जाता है और वो प्रोविंशियल लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर भी लॉज बना सकता है। सेम सिचुएशन है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। एक तो इमरजेंसी की सिचुएशन में फेडरल लेजिस्लेचर ऐसा कर सकता है कि वो प्रोविंशियल लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर लॉज बना सकता है। और कौन से सिचुएशन में ऐसा किया जा सकता है? अगर दो या दो से ज्यादा प्रोविंसेस, ठीक है, दो या दो से ज्यादा प्रोविंसेस आपस में ऐसा डिसाइड करते हैं अपने कॉमन इंटरेस्ट के लिए, ठीक है, अपने कॉमन इंटरेस्ट के लिए, अपने भले के लिए, दो या दो से ज्यादा प्रोविंसेस ऐसा डिसाइड करते हैं कि फेडरल लेजिस्लेचर को हमारे you know province के सब्जेक्ट पर लॉ बनाना चाहिए, राइट, तब भी फेडरल लेजिस्लेचर प्रोविंशियल सब्जेक्ट पर लॉ बना सकता है, राइट। यानी दो या दो से ज्यादा प्रोविंसेस वॉलेंटरीली, ठीक है, अपनी मर्जी से, अपने इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए अगर फेडरल लेजिस्लेचर से कहते हैं कि आप हमारे सब्जेक्ट पर लॉ बनाओ, है ना, हमारे भले के लिए, तब भी फेडरल लेजिस्लेचर ऐसा कर सकता है। यही सेम चीज Indian Constitution में भी होती है। अगर दो या दो से ज्यादा स्टेट यूनियन के पास जाते हैं कि आप लेजिस्लेट करो हमारे इंटरेस्ट के लिए, आप लॉज बनाओ हमारे इंटरेस्ट में, तो यूनियन ऐसा करता है, right. In case of conflict in the concurrent list, अगर कॉन्करेंट लिस्ट में जो आइटम्स मौजूद हैं उस पर यूनियन, उस पर एक तरीके से फेडरल और प्रोविंस दोनों ही लॉज बना सकते हैं, राइट, ऐसा मैंने आपको बताया था। लेकिन अगर फेडरल और प्रोविंस के लॉज में एक तरीके से कॉन्फ्लिक्ट आ गया, कॉन्ट्रडिक्शन आ गया, तो किसका लॉ प्रिवेल करेगा? फेडरल का लॉ प्रिवेल करेगा, राइट, फेडरल लेजिस्लेचर का लॉ प्रिवेल करेगा। लेकिन अगर प्रोविंशियल लॉ, ठीक है, अगर प्रोविंशियल लॉ को एक तरीके से असेंट मिल जाता है गवर्नर जनरल का, ठीक है, या क्राउन का, तो एक तरीके से प्रोविंशियल लॉ प्रिवेल करेगा। समझ रहे हो क्या यहाँ पे बात हो रही है? यहाँ पे बात हो रही है अगर कॉन्करेंट फील्ड में, ठीक है, कॉन्करेंट लिस्ट पे अगर फेडरल और प्रोविंस दोनों ही लॉज बना रहे हैं, तो अगर उन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो गया, ठीक है, झगड़ा हो गया, एक तरीके से लॉज कॉन्ट्रडिक्ट करने लगे, तो किसका लॉ प्रिवेल करेगा? फेडरल का लॉ प्रिवेल करेगा, ठीक है, फेडरल का लॉ प्रिवेल करेगा। लेकिन अगर प्रोविंशियल लॉ को असेंट मिल गया गवर्नर जनरल का, अगर प्रोविंशियल लॉ को असेंट मिल गया गवर्नर जनरल का, तो या गवर्नर जनरल का असेंट मिल गया या क्राउन का असेंट मिल गया, किंग का असेंट मिल गया, तो प्रोविंशियल लॉ प्रिवेल करेगा ओवर फेडरल लॉ। समझ गए? सारा एक तरीके से बहुत ज़्यादा सिमिलर है ये एक्ट Indian Constitution के प्रोविजन से, बहुत ज़्यादा सिमिलर चीज़ें हैं यहाँ पे। अच्छा, अब ऐसा भी तो हो सकता है कि कुछ सब्जेक्ट्स इन तीनों ही लिस्ट में मौजूद ना हो। ऐसा तो नहीं होगा ना कि हर सब्जेक्ट प्रॉपरली डिवाइडेड है, ये प्रोविंस का सब्जेक्ट नहीं, फेडरल का, ये कॉन्करेंट का। ऐसे भी तो कुछ सब्जेक्ट्स छूट गए होंगे जो तीनों ही लिस्ट में नहीं बैठते हैं, जो तीनों ही लिस्ट में नहीं है। ऐसे सब्जेक्ट्स को हम कहते हैं रेजिडुअरी सब्जेक्ट, ठीक है, रेजिडुअरी सब्जेक्ट। और रेजिडुअरी सब्जेक्ट पे लॉ बनाने की पावर को हम कहते हैं रेजिडुअरी पावर, ठीक है, रेजिडुअरी पावर। रेजिडुअरी का मतलब समझो क्या है। रेजिडुअरी सब्जेक्ट एक तरीके से ये वर्ड रेजिडुअरी आ रहा है रेजिडुअल से, ठीक है। रेजिडुअल का मतलब होता है बचा कुचा, नीचे का जो चीज बच जाती है, चाय पीते हो आखिरी में जो चीज बच जाती है उस रेजिडुअल्स होते हैं, राइट। उसी तरीके से रेजिडुअल सब्जेक्ट्स, यानी जो सब्जेक्ट्स तीनों ही लिस्ट में नहीं बैठ पाए, बच गए, उनको हम कहेंगे रेजिडुअरी सब्जेक्ट, ठीक है। तो अब रेजिडुअरी सब्जेक्ट पे कौन लॉ बनाएगा, ठीक है, इसकी पार के रेजिडुअरी सब्जेक्ट पे कौन लॉ बनाएगा, ये पार मिली थी गवर्नर जनरल को। गवर्नर जनरल के पास ताकत थी डिसाइड करने की कि इस सब्जेक्ट पर कौन लॉ बनाएगा। या तो गवर्नर जनरल ये ताकत दे सकता था फेडरल को या प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को कि रेजिडुअरी सब्जेक्ट पर लॉ बनाओ, राइट। तो ये गवर्नर जनरल देता था ताकत, या तो फेडरल बनाएगा या तो प्रोविंशियल बनाएगा, ये डिसाइड करने की ताकत थी गवर्नर जनरल के। अब the government of india act 1935 ने हमें फेडरल कोर्ट का भी कॉन्सेप्ट दिया है। देखते हैं फेडरल कोर्ट क्या था। फेडरल कोर्ट में हमारे पास एक चीफ जस्टिस रहते थे और सिक्स जजेस रहते थे, राइट। जजेस की रिटायरिंग एज थी सिक्सटी इयर्स, ठीक है। और ये कौन अपॉइंट करता था इन जजेस को? इन जजेस को अपॉइंट करता था क्राउन। इनके पास तीन तरीके के ज्यूरिसडिक्शंस थे, original jurisdiction, appellate jurisdiction and advisory jurisdiction.
ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब था यानी कोई भी डिस्प्यूट अगर फेडरेशन के बीच में उठ रहा है और यूनिट्स के बीच में उठ रहा है, ठीक है, यानी फेडरेशन और यूनिट्स के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट उठ रहा है या यूनिट्स के आपस के ही बीच में उठ रहा है, ठीक है, तो वो इस कोर्ट के पास जाते थे और ये कोर्ट अपना ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन एक्सरसाइज करता था, राइट। थोड़ा थोड़ा सुप्रीम कोर्ट वाला फील नहीं आ रहा है तुम्हें? जरा कंपेयर करके देखना एक बार। इस कोर्ट के पास एपलेट ज्यूरिसडिक्शन भी था, यानी हाई कोर्ट से जो अपील्स आती थी वो ये कोर्ट सुनता था, राइट। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन रहता था, सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ रहता था, ठीक है, कोई सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ, यानी यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को अगर इंटरप्रेट करना रहता था, ठीक है, उसका इंटरप्रिटेशन रिक्वायर्ड रहता था, जैसा कि हाई कोर्ट उसे बताता था, राइट। अगर हाई कोर्ट ने कहा फेडरल कोर्ट को कि हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को इंटरप्रेट करने की जरूरत है, एक सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ उठ रहा है, ठीक है, एक क्वेश्चन ऑफ लॉ उठ रहा है, तो ये कोर्ट उसे भी कंसिडर करता था। फेडरल कोर्ट से अपील कहाँ जाती थी? प्रिवी काउंसिल में जाती थी, ठीक है। ये चीज़ हमारे लिए ज़रूर ज़रूरी है, सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ और interpretation of the government of India act, ये चीज़ ज़रूरी है क्योंकि हाई कोर्ट अगर ऐसा बोलता है कि there is requirement of Indian high court अगर ऐसा बोलता है कि there is requirement of interpreting the constitution और there is you know matter of subject of substantial question of law, तो वो सुप्रीम कोर्ट को दिया जा सकता है, राइट। हाई कोर्ट अगर सुप्रीम कोर्ट से कहता है कि यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करने की ज़रूरत है, यहाँ पे एक सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ उठ रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट उसको कंसिडर करता है, राइट। तो काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटी है। गवर्नर कोई भी क्वेश्चन एक तरीके से रेफर कर सकता था फेडरल कोर्ट के लिए, ठीक है। अगर गवर्नर को किसी भी मैटर में एडवाइस चाहिए थी, किसी भी मैटर में एक तरीके से उसे सलाह चाहिए थी, तो वो फेडरल कोर्ट से सलाह मांग सकता था। यही चीज़ यहाँ पे भी होती है, प्रेसिडेंट को अगर किसी मैटर में एडवाइस चाहिए तो सुप्रीम कोर्ट को रेफर कर सकता है वो मैटर। आपको बताने जा रही हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, ठीक है, ध्यान से सुनना। 1935 में, सॉरी 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, ठीक है, 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, जिसमें एक तरीके से यूरोप भी था, राइट, यूरोप भी शामिल था। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडिया को belligerent country at war with Germany declare कर दिया, ठीक है, समझ रहे हो। बेलिजरेंट का मतलब होता है eager to war, eager to fight, right, जो बहुत ज्यादा अग्रेसिव हो और लड़ने को उतारू हो, उसको कहते हैं बेलिजरेंट, ठीक है। तो इसी तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ने इंडिया को बेलिजरेंट कंट्री डिक्लेयर कर दिया, यानी इंडिया बहुत ईगर है फाइट करने में, इंडिया बहुत ईगर है वॉर करने के लिए, किसके साथ, जर्मनी के साथ, समझ रहे हो।
और ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने खुद से ही डिक्लेयर कर दिया बिना इंडियन लीडर्स से पूछे, बिना इंडियन लेजिस्लेचर्स से परमिशन लिए, ऐसे ही उसने डिक्लेयर कर दिया इंडिया को एक कंट्री जो कि वॉर के लिए ईगर है, राइट। वो भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी के साथ फाइट करना चाहता है इंडिया, ऐसा किया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ठीक है। इस वजह से जो कांग्रेस के मिनिस्टर्स थे उन्होंने रिजाइन कर दिया ऑफिस से, ठीक है। कांग्रेस मिनिस्टर्स इसके इतने ज्यादा अगेंस्ट थे कि उन्होंने मिनिस्ट्री से रिजाइन कर दिया अपनी, राइट। बहुत सारे इंडियन सोल्जर्स मरे थे यार, बहुत सारे इंडियन सोल्जर्स की डेथ हुई थी, जिसकी वजह से सरोजनी नायडू जी ने एक बहुत अच्छी पोएम भी लिखी थी, the gift of India. The gift of India अगर आपने नहीं पढ़ी है, मैं आपको हाईली हाईली रिकमेंड करूंगी, प्लीज वो एक बार पोइट्री पढ़ो। उसमें लिखा हुआ है कि इंडिया कैसे सफर कर रहा था ब्रिटिश पीरियड के दौरान, ठीक है, इंडिया के लोगों की सफरिंग क्या थी वो उन्होंने उस पोएम में लिखा हुआ है। और इंडियन सोल्जर्स के लिए इतनी प्यारी लाइंस उन्होंने लिखी हैं, ठीक है, कि उन्होंने कैसे, इंडिया ने कैसे एक तरीके से अपने सोल्जर्स दिए हैं इन वॉर्स के लिए, वो सब कुछ उन्होंने लिखा है। तो प्लीज़ वो पोएम ज़रूर पढ़िएगा, वो इसी चीज़ से रिलेटेड है, तभी मैं आपको बता रही हूँ, राइट। सो एक बहुत ज़्यादा गुस्सा था लोगों में because of this act of British, ठीक है, इस हरकत से ब्रिटिश की बहुत ज़्यादा गुस्सा थे लोग कि तुमने बेवजह ही हमें गुजेर दिया सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, राइट। फिर आया cripps mission, ठीक है, cripps mission आया ऑन मार्च 22 1942, ठीक है, 22 मार्च 1942 को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने स्टैफोर्ड क्रिप्स को इंडिया भेजा, ठीक है। क्यों भेजा? ताकि वो इंडियन लीडर्स के साथ एक तरीके से नेगोशिएट कर सके, बात कर सके और उनकी परमिशन ले सके कि वो लोग वॉर में पार्टिसिपेट करें, राइट, वो लोग अपने सोल्जर्स को वॉर में भेजें। क्या क्या क्रिप्स ने प्रपोज किया, ठीक है, क्या क्या प्रपोजल्स दिए वो देखते हैं। पहला जो उन्होंने कहा, क्रिप्स ने कहा कि एक वॉर के बाद, ठीक है, वॉर के बाद हम स्टेप्स लेंगे कि एक इलेक्टेड बॉडी बनाएं, जो वो इलेक्टेड बॉडी हेल्प करेगी Constitution बनाने के लिए इंडिया का, राइट। वॉर के बाद हम एक इलेक्टेड बॉडी लाएंगे, ठीक है, जो कि हेल्प करेगी इंडिया का न्यू Constitution बिल्ड करने में, ठीक है। प्रोविजंस बनाए जाएंगे, प्रोविजंस बनाए जाएंगे ताकि इंडियन स्टेट्स भी उस कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग बॉडी का पार्ट बन सके, राइट, वो लोग भी पार्टिसिपेट कर सके कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग की प्रोसेस में। इस कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग बॉडी में कौन-कौन लोग होंगे? इसमें होंगे elected, you know, elected people of by provincial legislatures, ठीक है, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स जिनको इलेक्ट करेगी वो लोग होंगे, एंड वो लोग होंगे जिनको इंडियन प्रिंसेस नॉमिनेट करेंगे, राइट।
जो किंग है, क्या कहते हैं, ठीक है, हिज मैजेस्टी गवर्नमेंट है, यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो एक तरीके से रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगी पूरी पूरी और कंट्रोल करेगी और डायरेक्ट करेगी डिफेंस को इंडिया के, राइट। इंडिया को डिफेंड करेगी एक तरीके से हिज मैजेस्टी गवर्नमेंट, क्योंकि भाई वॉर होगा, राइट, इंडिया पे भी तो जर्मनी बरसाएगा ना अगर इंडिया पार्टी है तो, राइट, वॉर की, इसीलिए उसको इंडिया के लोगों को डिफेंड करने की जिम्मेदारी हिज मैजेस्टी की होगी। इंडियन सेटिस्फाइड नहीं थे इस प्रपोजल से और उन्होंने इसे रिजेक्ट कर दिया, right. Indian leaders found the seed of partition of the country in this proposal. देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी इंडिया पार्टी था, ठीक है, ब्रिटिश की साइड से, ठीक है, इंडिया वैसे भी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट कर चुका था। एक तरीके से इंडिया के लोगों को ना टेस्ट मिल चुका था कि वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करने का नतीजा क्या होता है, ठीक है। मतलब लाखों में सोल्जर्स मरे थे, लाखों में, ठीक है, इंडिया के लाखों में सोल्जर्स मरे थे सिर्फ ब्रिटिश की वजह से, सिर्फ ब्रिटिश की वजह से। सोचो एक बार कितना गुस्सा आता है ये सोच के। तो एक तरीके से इंडियंस में बहुत ज़्यादा वैसे भी गुस्सा भरा हुआ था कि हम फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते थे, फिर भी हमें ज़बरदस्ती धक्का देके पार्टिसिपेट करवाया गया। अब फिर से सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो रहा है तो फिर से उसमें हमें धक्का दिया जा रहा है, राइट। तो इंडियन लीडर्स बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई नहीं थे इस चीज़ से, इस प्रपोजल से, और उसको, इसको इन लोगों ने रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। और इंडियन लीडर्स को ऐसा लगा कि इस प्रपोजल में कहीं ना कहीं पार्टीशन की एक तरीके से महक आ रही है, ठीक है, पार्टीशन होने वाला है इंडिया का, ऐसा लग रहा था इन प्रपोजल से। फिर आया द कैबिनेट मिशन 1946। ये इंडिया में कब आया? फोर्थ मार्च 1946 को। सो, इसमें थ्री कैबिनेट मिनिस्टर्स थे, ठीक है, इस मिशन में थ्री कैबिनेट मिनिस्टर्स थे, तभी इसे कैबिनेट मिशन कहते हैं। कौन से थे वो थ्री ब्रिटिश कैबिनेट मिनिस्टर्स? पहला था पेथिक लॉरेंस, दूसरा स्टैफोर्ड क्रिप्स था और तीसरा अलेक्जेंडर था। मिशन ने क्या क्या रेकमेंड किया वो देखते हैं। एक यूनियन ऑफ इंडिया बनेगी, ठीक है, एक यूनियन ऑफ इंडिया बनेगी, उस यूनियन ऑफ इंडिया में ब्रिटिश इंडिया होगा और स्टेट्स होंगे, राइट। कुछ रिजर्व्ड सब्जेक्ट्स के सिवा सारे सब्जेक्ट्स स्टेट्स रखेंगे, राइट। कुछ रिजर्व्ड सब्जेक्ट्स के सिवा सारे सब्जेक्ट्स स्टेट रखेंगे। The paramountcy of crown was to lapse. Paramountcy का मतलब होता है यार सुप्रीमेसी, यानी अभी तक क्राउन का ही तो राज था ना हमारे ऊपर, तो अब क्राउन का राज खत्म होने वाला था, right. The paramountcy of crown was to lapse. Constitution बनाने के लिए हमें Constituent Assembly की जरूरत होती, तो उस Constituent Assembly को हम इलेक्ट करते। जब तक एक गवर्नमेंट बने इंडिया में तब तक एक इंटरिम गवर्नमेंट यानी एक टेम्पररी गवर्नमेंट बनती जिसको सपोर्ट मिलता सभी पॉलिटिकल पार्टीज का इंडिया में। सभी पॉलिटिकल पार्टीज क्या, मुस्लिम लीग थी और एक ये कांग्रेस थी, राइट। तो दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज के सपोर्ट से एक इंटरिम गवर्नमेंट बननी थी, राइट, जिसको टेम्पररी गवर्नमेंट कहते हैं। कैबिनेट मिशन प्लान के प्रपोजल्स को एक्सेप्ट कर लिया गया, ठीक है, इसके कैबिनेट मिशन के प्लान को एक्सेप्ट कर लिया गया और जुलाई 1946 में इलेक्शंस होने थे Constituent Assembly के। Finally the Indian Independence Act 1947।
इस एक्ट ने कहा कि दो डोमिनियंस बनेंगे, ठीक है, दो इंडिपेंडेंट डोमिनियंस बनेंगे, पहला है इंडिया, दूसरा पाकिस्तान। कब बनेंगे? 15 अगस्त 1947 को। 194 लिख गया, 1947 होगा, ठीक है, यानी 15 अगस्त 1947 को दो डोमिनियंस होंगे जो इंडिपेंडेंट होंगे, इंडिया एंड पाकिस्तान, राइट। हर डोमिनियन का अपना अपना गवर्नर जनरल होगा, who was to be appointed by the king. जब तक वो लोग 15 अगस्त आज़ाद हों तब तक एक गवर्नर जनरल होगा जो किंग अपॉइंट करेगा दोनों डोमिनियंस के लिए, ठीक है, पाकिस्तान के लिए अलग, इंडिया के लिए अलग। दोनों ही डोमिनियंस की Constituent असेंबलीज, ठीक है, उनके पास पावर थी कि वो फ्रेम लॉज बना सकते हैं अपनी अपनी टेरिटरीज के लिए जब तक नया Constitution बने। 15 अगस्त 1947 के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट का कंट्रोल पूरी तरीके से हट जाएगा दोनों डोमिनियंस से। जब तक एक नया Constitution बन के रेडी हो, ठीक है, जब तक नया Constitution बन के रेडी हो तब तक दोनों ही डोमिनियंस किससे गवर्न होंगे? government of india act 1935 से गवर्न होंगे, राइट। जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की पोस्ट थी वो अबॉलिश हुई और उसकी जगह आया secretary of the Commonwealth of Nations, right, उसकी जगह आया secretary of the Commonwealth of Nations. अब हम अपने लास्ट फेज में चलते हैं, 1947 to 1950, the framing of the new Constitution. अब इंडिया आजाद हो चुका है और असली स्ट्रगल अब स्टार्ट हुआ है, because अब इंडिया को अकेले ही रूल्स बनाने हैं, लॉज बनाने हैं, एक इंडिपेंडेंट नेशन की तरह खड़ा होना है और डेमोक्रेसी लेकर आनी है कंट्री में। जो मेंबर्स थे Constituent Assembly के, उनको प्रोविंशियल असेंबली ने इनडायरेक्ट इलेक्शंस के थ्रू इलेक्ट किया, ठीक है। 296 सीट्स जो थी वो ब्रिटिश इंडिया की थी, कांग्रेस की जो सीट्स थी 211 सीट्स थी, 211, एंड मुस्लिम लीग को कितनी सीट्स मिली? 73 सीट्स मिली, राइट। यानी 296 सीट्स ब्रिटिश इंडिया की थी, उसमें कांग्रेस को 211 सीट्स मिली और मुस्लिम लीग को 73 सीट्स मिली और बाकी जो बची हुई सीट्स थी वो फिल्ड नहीं हो पाई। Constituent Assembly को एक सॉवरेन बॉडी नहीं बोला जाता है। क्यों नहीं बोला जाता है Constituent Assembly को एक सॉवरेन बॉडी? Because वो कैबिनेट मिशन प्लान के अंडर बनी थी, राइट। लेकिन 1947 के एक्ट के बाद, जब से 1947 का एक्ट पास हुआ उसके बाद से ये Constituent Assembly एक सॉवरेन बॉडी बन गई, ठीक है। जब तक ये एक्ट पास नहीं हुआ था 15 अगस्त के पहले पहले ये बॉडी एक सॉवरेन बॉडी नहीं थी, ठीक है। Constituent Assembly एक सॉवरेन बॉडी नहीं थी जब तक 1947 का एक्ट पास नहीं हुआ था। लेकिन इस एक्ट के पास होते ही 15 अगस्त के बाद ही ये असेंबली एक सॉवरेन बॉडी बन गई। इंपॉर्टेंट मेंबर्स कौन कौन से थे Constituent Assembly के? Jawaharlal Nehru, Rajendra Prasad ji, Sardar Patel ji, doctor B R Ambedkar, Durgabai Deshmukh ji, Sarojini Naidu ji and many others. देखो जब भी तुम मेल्स का नाम ले रहे हो, ठीक है, ऐसा तो था ही, ठीक है, मेल मेंबर्स ज्यादा थे, लेकिन कोशिश करना फीमेल मेंबर्स के कंट्रीब्यूशन के बारे में भी बताएं, राइट। अगर आपको बोला जा रहा है Constituent Assembly में किन किन लोगों का कंट्रीब्यूशन था उनके बारे में कुछ लिखो। तो अगर आप मेल मेंबर्स का नाम लिख रहे हो तो फीमेल मेंबर्स का नाम भी लिखो, आंसर हटके आएगा, थोड़ा सोच हटके आपकी दिखेगी, राइट। किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आपकी सोच हटके थोड़ा निखर कर आएगी, समझ रहे हो, क्योंकि आपने फीमेल मेंबर्स का भी नाम लिखा, उनका भी कंट्रीब्यूशन आपने बताया, राइट। और इनका सच में भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था, सिर्फ मेल्स ने थोड़ी Constitution बनाया इंडिया का, फीमेल्स का भी हाथ है उसमें, राइट। तो थोड़ा ना अपनी सोच को भी चेंज करिए क्योंकि उसका भी असर आपके एग्जाम पर पड़ता है। फर्स्ट मीटिंग कब हुई Constituent Assembly की? नाइन्थ दिसंबर 1946 को। यहाँ पे मैंने जनरल असेंबली लिख दिया है, Constituent Assembly होगा, सॉरी। इलेवेंथ दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी चेयरमैन बने इस असेंबली के। मुस्लिम लीग ने पूरी तरीके से बॉयकॉट कर दिया इस असेंबली को, राइट। और काफी उथल-पुथल के बाद ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया इस असेंबली ने। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आगे जाके प्रियम्बल बना हमारे Constitution का। इस असेंबली ने अलग-अलग कमिटीज को अपॉइंट किया, राइट, अलग-अलग कमिटीज को अपॉइंट किया ताकि Constitution के अलग-अलग एस्पेक्ट पे वो कमिटीज वर्क कर सकें, राइट। ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई थी, जैसे ड्राफ्टिंग कमेटी सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी है Constituent Assembly की, जिसमें सात मेंबर्स थे और इसके चेयरमैन कौन से? Doctor Ambedkar, right. Draft constitution जनवरी 1948 को बनकर रेडी हुआ, पब्लिश हुआ, राइट। और जो लोग थे इंडिया के उनको आठ महीने, एट मंथ्स दिए गए कि आप लोग ड्राफ्ट के बारे में डिस्कस करें, जो ड्राफ्ट Constitution उसको डिस्कस करें और चेंजेस बताएं जो जो हमें करने की जरूरत है, ठीक है। Constituent Assembly कब तक के लिए थी? Constituent Assembly two years eleven months और एटीन डेज के लिए बैठी थी, ठीक है। टू इयर्स इलेवन मंथ्स और एटीन डेज के लिए बैठी थी और इसने इलेवन सेशंस किए थे, इलेवन सेशंस कंडक्ट किए थे। जो न्यू Constitution था उसे Constituent Assembly ने कब अडॉप्ट किया? ट्वेंटी सिक्स्थ नवंबर 1949। याद रखो अडॉप्शन डेट ट्वेंटी सिक्स्थ नवंबर 1949 है, राइट। और उसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने साइन किया था। कमेंस कब हुआ Constitution? कमेंस कब हुआ? कमेंस हुआ ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी 1950 में, राइट, जिसको हम रिपब्लिक डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो अडॉप्ट किया गया ट्वेंटी सिक्स्थ नवंबर 1949 को, कमेंस हुआ ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी 1950 को। ये चीजें आपको याद रखना बहुत जरूरी है। तो thank you so much for watching this video friends, and we'll meet soon in the next video. Good luck.